हालो फ्रेंद्स आजकी इस विडियो में आपको यह बताने जारों की कैसे आप अपने Motorola Edge 40 Android मुट पोन में आप जो है Date and Time कैसे सैट कर सकते हैं अगर आपके मुट पोन में Date or Time अगर गलत शो हो रहा है तो इसे आप कैसे ठीक कर सकते हैं आज की इस वीडियो में आपको डीटेल में जानकारी देने वाला हूं तो चलिए आप यह वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको अपने मुवाइल फोन में सैटिंग पेज को ओपन कीजिए सैटिंग पेज में आपको नीचे आना है यहां पर आपको यह option मिलेगा सबसे नीचे यह मैं आपको दिखा देता हूं यह देखे system का option मिलेगा इसे select करना है अब इसके अगले page में आपको यह option मिलेगा date and time इसे select करना है यह आपका page open होगा date and time का इसमें आपको नीचे यह set date set time पे आप select करेंगे तो open नहीं होगा इसके लिए आपको करना क्या है उपर की side यह जो use network provide time दे रखा ही से आपको select करना है और इसमें आपको नीचे की side यह off का button तीसरा मिलेगा off पे select कर देना है तो यहाँ पर आपका date or time का option highlight हो जाएगा अब आपको date पे select करना है तीक है आपका calendar open होगा यहाँ पर आपको यह बीच में में का मन्त दिख रहा है महीना तीक है इसके में के left और right में दो arrow के button है इन arrow के button को आप दबा के मन्त को आगे और पीछे कर सकते है तीक है और आप यहाँ पर आपनी फिर यह date select कर लीजिए इसके बाद आपको सबसे उपर यह 2023 दिख रहा है तीक है 2023 पे select करना है तो आपका calendar open इसमें आप जो अपना साल यहाँ पर select करके इसे okay कर दीजिए तो आपकी date set हो जाएगी अब आपको time पे select करना है time पे select करने तो clock आएगी घड़ी आएगी इसमें आपको पहले घंटे का time फिर minute का time set करना है देखें उगली को सुई को उगली से दबा के रखना है और इसे गोल गोल गुमाना है और यहाँ पर इस तरीकी से आप घंटे का time पहले select कर लीजिए सुई को छोड़ देना है फिर इसके बाद इसे सुई को दबार से दबा के इसे आपको minute पे select करना है ठीक है आपका यह time set हो जाएगा अब आपको am या pm इन दोनों में से आपको एक option select करना है देखे am क्या होता है am आपका रात के 12 बजे के बाद से सुरू हो जाता है और आपके दुपैर के 12 बजे खतम होता है ठीक है अगर आपका इस बीच में यह time आता है तो आपको am पे select करना है ठीक है और जो आपका pm होता है PM आपका दुपैर के 12 बजे के बाद से शुरू हो जाता है 12 बजे के ठीक है 1 सेकिंड के बाद से शुरू हो जाता है और रात के 12 बजे पे जाके खतम होता है तो आपका इस बीच में अगर आपका ये टाइम आता है तो आप इसे PM पे सेलेक्ट करें ठीक है इसके बाद आपको नीचे OK का बटन दबाना है तो आपका data time set हो जाएगा देखी 11 बच के 30 मिनट और 27 मई ए मैं चेक कर लेते हैं हम यहाँ पर तो यहाँ पर हम चेक करते हैं 11 बच के 30 मिनट और 27 मई यहाँ पर दिखाई दे रहा है तो इस तरीके से आप डेटो टैम सेट कर सकते हैं